मैं भी कुछ कहूंगा हकीकत खोल कर आप सब बस तालियां बजाना पहली बार आया हूँ आप सब के सामने आप बस सयोग करना महबत एक तरफा हो तो कभी मुकमल नहीं होती यार ही अगर बेवफा हो तो मनजिले मुकतर की नसीब नहीं होती जन्नत से क्या लगा वो एक तरफा आशिक को उसके महबूब से बढ़कर उसकी कोई खुशी नहीं होती एक तरफा मुहबत कभी मुकमल नहीं होती आगे सुनिएगा इसी में मैंने वफा भी उसकी बेवफाई से सीखी है मैंने वफा भी उसकी बेवफाई से सीखी है यार की बस्ती से एक मुहबत ही तो लूटी है दिल तो उसका कोई और लुटेरा ले गया गलती हर बार आशिक की नहीं होती एक तरफा मुहबत कभी मुकमल नहीं होती आगे सुनिएगा देखते ही जिसको ये आँखे नम हो जाती है उन आँखों की तस्वीरें तुरंट छप जाती है कैसे यार कोई पागल नहोता अगर एक तरफा मुहबत मुकमल होती महबूब को खुदा मानने वाले की हर बार गलती नहीं होती महबूब को खुदा मानने वाले की हर बार गलती नहीं होती एक तरफा मुहबत कभी मुकमल नहीं होती अब आते हैं एक हकीकत पे जो इस समाज के लिए मतलब हकीकत ही है तो बेटियों के उपर मैं कुछ लिख कर लाया हूँ खिलोना नहीं तुम एक बेटी हो समाज में जंगली बहुत हैं पर तुम कहां डरने वाली हो आखे तुम उन सब से लडने वाली हो आखे तुम एक बेटी हो बंदी हो तुम लीती रिवाजों से बंदिशों के कई पहरे हैं पर तुम देवी का रूप हो तुम कहां डरने वाली हो आखे तुम एक बेटी हो जो कमजोर समझते हैं तुमें तुम उनके लिए लक्ष्मी बाई हो जो राक्षस है समाज के उनके लिए दुरगा मा का रूप हो तुम कहां इन सब को माफ करने वाली हो आखे तुम एक बेटी हो व्यपार तुम अपने भाई साथ संभालती हो ग्यान हमारे की जननी हो तुम कहां हार मानने वाली हो मा सरस्वती का भी एक अंश हो अपने पिता के सरका ताज हो दो परिवारों की तुम शान हो तुम एक राजदुलारी आखिर तुम एक बेटी हो इसी के साथ मैं एक छोटी सी चालने और कहूँगा कि इन मेहफिलों को तुम जीत ले जाना इन महफिलों को तुम जीत ले जाना मैंने तो दिलों को जीता है तुम आज घर चले जाना मैंने यही सब के दिलों में रहना है थैंक यू गाइस